सब्सक्राइब दोस्तों मेरे यूटीब चैनल फुचर टेक में और आज हम उन्बोक्सिंग करेंगे ओनर 20 आई की तो देखते हैं इसकी कंप्लेट अन्बोक्सिंग क्या इसके अंदर मैटेरियल है या कुछ इसके स्पेसिल फंक्सन है वह हम देखते हैं तो अगर मैं कुछ स दोस्तों मेगा पिक्सल प्लस 8 मेगा उप्स दो मेगा पिक्सल और फ्रेट कैमरा है वो है 32 मेगा पिक्सल का और प्राइज जो इसकी मार्पी है वह है 16,999 डू अपको मिल जाएगा यह फोन 10,999 रूपे में तो करते हम इसकी जो शील है वो ब्रेक और देखिए आप वीडिय हमारी मैन यूनिट जो की है एकदम स्लिम और इस फैंटम ब्लू कलर में जो की है कभी चम चमाता हुआ कलर और इसको भी हम रखते हैं एक बार यहां साइड में बाकी मेटरिल देखते हैं यह हमें मिल जाते हैं कुछ से आई-एम-ई स्टिगर्स इनको भी हम साइड बे रखते कि exists, what she did not work for her phone. चोटी मोटी प्रोटेक्शन के लिए एक दम सही है और अगर यह भाइद कलर में हो तो साथ खैंद ही। इसके अलाब के मिल जाती है Sym Eject tool खाいたlyक बथी जो की है बहुत ही काम की ही साइड चीज तो यह है कुछ इस इस टाइप की सीम में इजक्टर टूल इसको भी हमें गवार यहां रखते हैं साइड में जो कि हमारे चेक करने काम आएगा कि हाइबिट स्लोट है या कौन सा स्लोट है उसके बाद में अगर हम बात करें तो यह हमें मिल जाता है एक USB to Micro USB केबल अगर इसमें टाइप C केबल होता तो और अच्छी बात होती और यह मिल जाता है में एक हुई का पावर एड़क्टर जो कि मैं इसकी आपको रेटिंग बताता हूं वो है पांस वोल्ट दो इंपिर की या आप देख सकते हो पांस वोल्ट दो इंपिर की इसकी देटिंग है नहीं कि दस वोट का इक नॉर्मल चार्ज रख फार सार्जिंग नहीं सुपोर्ट करता है और यही था इस फोन का पुरा जो भी था इस आपकिताब अब हम सबसे पहले उतारते हैं इसका यह आई-म-ई नंबर वाला इस्टिगर अगर डिस्प्ले की बात करें तो इस सैड में यहां हमें मिल जाता है एक पावर लोक अनलोक बटन उपर की तरफ हमें मिल जाते हैं वोल्म लोकर बटन और अगर फोन के अपर सेक्शन के अगर हम बात करें टॉप सेक्शन की तो यहां हमें मिल जाता है सेकंडरी माइक्रोफोन उसी के बगल में मिल जाता हमें sim tray, sim tray हम चेक करना चाहिए hybrid है या नहीं है, तो यह हम अभी check कर लेते हैं, और बिलकुल यह एक hybrid sims road है, तो इसमें हम एक sim, एक memory card या फिर dual sim एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इसका card accept करने की capacity है, वो है 512 GB की, और phone की जो left side है, वो है एकदम clean, अब बात करते हैं, फोन की bottom side में, तो bottom side में सबसे पहले हमें left side में मिल जाता है 3.5 mm jack, उसके बगल में primary microphone, center में मिल जाता है USB to micro USB charging cable के लिए slot, और right side में मिल जाता है speeder grill, तो यह था इस phone का कुछ छोटा सा एक overview, phone हो चुका है boot, करते हम इसको start, सबसे पहले हम जाते हैं इसकी settings में और settings में जाने के बाद में हमें देखते हैं इसमें कौन सा version है EMUI का और Android का मिलता है, EMUI version है, वो मिल जाता है, में 9.0.1 Android version मिल जाता है 9Pi, और Android 10 Q ready है, यह phone जैसे ही launch होगा Android 10, यह इसमें support है, वो हमें provide करवा देगा, RAM की बात करें 4GB, इसमें रेम है internal storage की बात करें, जो जैसे हमें 115GB, वो free मिल जाती है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो यह किसमें काफी अची बात है, जो storage है, वो काफी शांदार दिया है, और display resolution है, वो हमें देर का full HD display resolution है, तो यह तो हो गई, फोन की कुछ inner system के लिए बात है, और अब हम इसका एक बार security चेक करते हैं, उस नहीं देख रहा है, यह लगाया, लगाता ही उपन हो गया, फिर से लगाया, लगाता ही उपन हो गया, तो fingerprint हो एकदम क्वीक मतलब कुल मिला गए, उस परी तरह से फास्ट है, अब बात करते हैं, इसके face unlock की, और मैं इसकी तरफ नहीं देख रहा, और जैसे ही मैं देख और यह slide to open हो गया, अब मैं इसकी तरफ continuously देख रहा हूं, और हलका सा lock screen आता है, हलका सा lock screen आ रहा है, तो fingerprint अब वो काफी जबरजस्ट फास्ट है, और जो face unlock है, वो थोड़ा सा इसमें slow है, अब मैं बात कर लेता हूं, उसके छोटा सा camera test के लिए, तो मैं एक सेंपल फोटो ले यह मैंने एक सेंपल फोटो ली है, और मैं आपको इसमें details सेक करा हूंगा, कि कितने अच्छे से हमें यह details हैं, वो देखने को मिलेंगी, और इसमें एक एक नाम है, वो दिखाई दे रहा है, तो details हैं, वो काफी अच्छी हैं, अब मैं एक बार इसका selfie camera ज़रूर चेक करना सबना, और selfie के लिए मैं आपको details दिखाता हूं, तो details कुल मिला के अच्छी है, 32MP जितना मुझे लगा नहीं, लेकिन details कुल मिला के ठीक है, camera बेकार नहीं का जा सकता, काफी सांदार camera है, तो camera setup है, यह मुझे इसका काफी अच्छा लगा, वही कि camera app के अंदर हमें बहुत सा काफी सांदार होता है, वही का अमेशा से, दोस्तों यह मैं सूट कर रहा हूँ, और जो quality है, वो है काफी सांदार, और camera का जो इसमें ratio रहता है, recording का वो भी काफी सांदार है, video recording है, उसका जो option है, वो हमें मिल जाता है, 18.7 x 9 ratio में हम record कर सकते हैं, और full HD mode में record कर सकते हैं, ज दर्दी हो रही है, काफी ज्यादा यहाँ, temperature है 5 degree, और quality में आपको दिखाने की कोशिज करता हूँ, काफी अच्छी quality दिखाई दे रही है, मुझे, सबसे अच्छी बात है, इसकी display, जो कि ए 6.2 inch की एकदम compact display, और एकदम छोटा सा phone लगता है, काफी अच्छा phone लगता है, और काफी अच्छी handling है, और पतंग उड़ रहे हैं यहाँ, यह मैंने लिया है, इसके rear camera से photo जो कि है काफी अच्छी, और portrait mode भी rear का है, वो काफी श्यांदार है, लेकिन जो portrait mode front का है, वो बिल्कुल अच्छा नहीं है, और यह है, एकदम regular type की इसी photo, तो यह अच्छी नहीं ह पतला सा phone है, और compact size है, यह जो 6.5, 6.6 inch के display आती है, वो जाती है काफी बड़ी, और यह जो display है, यह है, एकदम compact type, तो मुझे एक phone काफी पसंद आया, color भी इसका शांदार है, vibrant color है, यह फैंटम blue, और 4GB की रह में 128GB storage है, बेटरी जरू थोड़ी सी हलकी कैसे हैं, 3400 की इस charging भी नहीं है, उस चीज में यह पीसे रज़ता है, और बाकी सारा हमें material मिलता है इसके अंदर, तो यही था इस phone का पूरा हिसाब किताब, और बताना वीडियो कैसा लगा, और चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा, वीडियो को share कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए और बताईए,